Hello everybody, welcome to KUMSKITCHEN. आज हम बना रहे हैं mango trifle, जो मेरी बेटी बनाएगी और मैं एक्सप्लेन करूंगी। तो हमने यहाँ पे कुछ सामान लिया है, जो है अमूल बटर। अमूल बटर हमने तीन सौ ग्राम्स लिया है। छः अंडे को हमने तोड़ लिया है। मैदा हमने दो सौ ग्राम्स लिया है और दो सौ ग्राम्स हमने लिया है शुगर, जो हमने पीस लिया है। और थोड़ा से अमूल बटर लिया है हमने चम्मच में, जो आ, आपको बताते हैं आगे हम क्या करने वाले हैं। और एक टीस्पून हमने लिया है बेकिंग पाउडर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये हमने मोल्ड लिया है जो एक के जी का है। आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा, छोटा या बड़ा ले सकते हैं। इसमें हम लगाएंगे बटर पेपर। ये मेरी बेटी लगा रही है इसमें बटर पेपर। इस तरह से इसको लगाते हैं और इसको ग्रीस कर देगी इस बटर से। देखिए इस तरह से ये रूम टेम्परेचर में बटर है और इसको ग्रीस कर देगी। इस तरह से अच्छे से बटर को फैला लेना है और रख देते हैं इसको हम साइड पे। एक बड़ा सा बोल लिया है हमने, उसमें डाल देंगे ये Amul butter. Butter room temperature में होना चाहिए। अगर ये ठंडा आप डालेंगे तो आपका केक जो है बिल्कुल बिगड़ जाएगा, अच्छे से नहीं बनेगा। अवन को हमने प्री हीट करने रख दिया है एक सौ अस्सी डिग्री पे दस मिनट्स के लिए, और हम दूसरा काम भी करते जा रहे हैं। ये बीटर हमने लिया है और इससे हम इसको फेंट लेंगे। बटर को हमने फेंट लेना है बीटर की हेल्प से। इस तरह से हमको जब तक फेंटना है जब तक बटर क्रीम जैसा ना दिखने लगे। देखिए इस तरह से अच्छे से सब जगह से बीटर हटा हटा के हमको फेंटना है। देखिए किस तरह से चेंजेस आ रहा है बटर में, क्रीम आपको दिखाई दे रहा है, स्मूथ होने लगा है बटर, क्रीमी फॉर्म होने लगा है। इस तरह से आप देख सकते हैं। बहुत देर तक इसको हम बताएंगे आपको कितने मिनट तक इन इसको हमने फेंटा है। देखिए ये कितने अच्छा क्रीमी फॉर्म हो गया है। दो से तीन मिनट हमने इसको फेंटा है कंटिन्यू चलाते हुए, और बहुत अच्छे से ये तैयार हो गया है। इसमें हम थोड़ा थोड़ा अंडा डालेंगे, तकरीबन एक एक अंडा हम डालेंगे और इसको फिर से हम स्टीर करेंगे। देखिए इसलिए इस तरह से हम थोड़ा अंडा डाले हैं, तकरीबन एक अंडा हमने इसके अंदर डाल दिया है और अब वापस से इसको फेंटेंगे।
आपको पूरा इस तरह से इसलिए बता रहे हैं ताकि आप अच्छी तरह से इसको सीख जाएं और आसानी से आप अपने घर में बना सकें। देखिए एक अंडा डाल के हमने फेंटा उसको और अब वापस से दूसरा अंडा थोड़ा सा डाल के वापस से इसको स्टर करेंगे। देखिए इस तरह से आपको पूरा इसलिए बता रहे हैं ताकि आप आराम से पूरा अच्छे तरह से स्टेप बाय स्टेप देखें और आसानी से आप इसको फॉलो कर सकें। देखिए दूसरा भी हमने डाल दिया, अब तीसरा भी डाल दे रहे हैं। इसी तरह से हम सारे अंडे डाल के थोड़ा थोड़ा करके हम इसको बीट करेंगे। ये बीटर है, बीटर से इसको धीरे धीरे बीट करते जाना है। एक साथ सारे अंडे नहीं डालना है वरना लम्स आ जाएंगे, आपका ये केक बिल्कुल बिगड़ जाएगा, अच्छी तरह से बनने वाला नहीं है। ये सारा अच्छी तरह से बीट हो गया है। अब इसमें हम डाल रहे हैं वन टीस्पून वेनिला एसेंस और इसको वापस हम बीट करेंगे। देखिए वेनिला एसेंस जाने से खुशबू बहुत अच्छी आ रही है और ये बहुत अच्छे से बीट हो रहा है और बहुत अच्छे से ये फेंटा रहा है। अब एक छन्नी हमने लिया है और इसकी हेल्प से ये शक्कर जो है हमने पीस के रखा था उसको हम छानेंगे। ये छान के ही डालना है आपको इस तरह से। इसको छानने का मकसद ये है कि इसमें लम्स ना आ जाए, इसलिए हम इसको छान रहे हैं। अगर आप इसी तरह से डाल देंगे तो बैटर में लम्स आ जाएगा। अब हम छान लेते हैं बेकिंग पाउडर, इसी में डालते हैं और इसको छान लेते हैं। तो ये बेकिंग पाउडर भी हमारा अच्छी तरह से छन गया है। अब उसी छन्नी में हम मैदा डालेंगे और मैदे को भी अच्छे से छान लेते हैं। तो ये भी छान लेते हैं। देखिए ये मेरी बेटी छान रही है। मैदा, शक्कर और बेकिंग पाउडर सब अच्छी तरह से हमने छान लिया है। अब इसको भी हम अच्छी तरह से फेंट लेते हैं। अब ये बीटर को हमने नब्बे डिग्री पे रखा है और उससे हम इसको बीट कर रहे हैं। बीटर को नब्बे डिग्री में ऐसा रखा है हमने, देखिए बिल्कुल स्ट्रेट बीटर चल रहा है। इस तरह से स्ट्रेट रखना है आपको नब्बे डिग्री पे और इसको अच्छी तरह से फेंटना है। अगर आप बीटर को टिल्टेड रखोगे तो ये उड़ने लगेगा, इसलिए बीटर को हमने नब्बे डिग्री यानी कि स्ट्रेट रख के हम इसको फेंट रहे हैं। दो से तीन मिनट लगा है हमें हमको इसको फेंटने को और ये अच्छी तरह से फेंटा गया है। आप देख सकते हैं। अभी मेरी बेटी आपको उठा के दिखाएगी ये बैटर इस तरह से। देखिए कितना स्मूथ बैटर बना है और देखिए ये बता रही है आपको उठा के, इस तरह से बैटर होना चाहिए।
अब एक टेबलस्पून इसमें हम दूध डालेंगे और इसको वापस से अच्छी तरह से फेंट लेंगे। स्पैचुला से ही हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब जिस मोल्ड में हमने बटर पेपर लगाया था उसके ऊपर हमने लगाया था अमूल बटर और उसी में ये बैटर हम डाल देते हैं और इसको बेक करेंगे। देखिए किस तरह से बैटर स्लोली स्लोली डाला जा रहा है। इस तरह से आप डा, आपको डालना है। इस तरह से इसको अच्छे से लेवल कर देने का है। देखिए किस तरह से लेवल कर रहे हैं। ये अच्छी तरह से इसको फैला लिया है। अब इसको हम अवन में डाल देते हैं। देखिए कितने अच्छे से ये इसके अंदर डाला है और अच्छे से फैला दिया है। अवन के अंदर इसको हम डाल रहे हैं। प्री हीट अवन है ये। इसको हम बंद कर दे रहे हैं। अवन को हमने एक सौ अस्सी डिग्री पे रखा है और दोनों तरफ हीट दे रहे हैं और इसको रख रहे हैं हम पैंतीस मिनट्स पे हम इसको रखे हैं और पैंतीस मिनट्स के में ये बेक हो जाएगा। तो चलिए पैंतीस मिनट्स के बाद हम मिलते हैं। केक हमारा बनके बिल्कुल रेडी हो गया है। देखिए ये मेरी बेटी चेक कर रही है कि कच्चा है कि पका है। तो ये छुरी अंदर डाल रही है चेक करने के लिए। देखिए छुरी बिल्कुल साफ़ सुथरी नज़र आ रही है, इसका मतलब ये केक बिल्कुल तैयार हो गया है। ये तकरीबन हमने पैंतालीस मिनट्स तक इसको बेक किया है और ये बिल्कुल रेडी है। इसको निकाल लेते हैं। ये केक बन के हमारा बिल्कुल रेडी है। इसको हम ठंडा होने के लिए रख देते हैं। mango ट्रिफल्स बना रहे हैं तो हमको उसके लिए mango चाहिए। हमने दो आम के स्क्वायर पीसेस कट कर लिए हैं और दो आम के हमने पल्प बना के रख लिए हैं, तो इसको हम साइड पे रख देते हैं। तो चलिए ये केक हमारा बिल्कुल ठंडा हो गया। अब इसको हम पूरा इस तरह से तोड़ देंगे और इसको चूरा कर देते हैं और एक बोल में रख देते हैं। देखिए इस तरह से इस तरह से चूरा करना है। बहुत सॉफ्ट और बहुत ही मज़े का ये केक बना है और खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। इस तरह से हम सारे केक को चूरा कर लेते हैं।
तो देखिए सारा केक चूरा कर दिए हमने और इसको रख देते हैं हम साइड पे। ये व्हिप क्रीम है, इसको हम दो कप लेंगे और बीट करेंगे। तो ये एक कप हमने डाल दिया, ये दो कप हमने व्हिप क्रीम डाल दिया है। अब हम इसको बीट करेंगे इस तरह से। देखिए कंटिन्यू इसको चलाते रहने का है, कंटिन्यू चलाते रहेंगे और ये फूल जाएगा। आपको दिखाते हैं, देखिए किस तरह से ये ऊपर आ रहा है। देखिए ये इस तरह से गाढ़ा होते जा रहा है और फूलते जा रहा है और ऊपर की तरफ ये आते जा रहा है। इसी तरह से इसको कंटिन्यू हमको चलाते रहने का है। दस से बारह मिनट इसको हमको कंटिन्यू चलाते रहना है। देखिए ये इस तरह से कितने अच्छे से गाढ़ा हो गया है, आप देख सकते हैं, और ये तैयार है बिल्कुल। देखिए आपका जो क्रीम है वो स्टिफ पिक्स होना चाहिए इस तरह से। देखिए अभी आपको मैं बताती हूँ इसको पलट के कि अगर हम पलटेंगे तो भी ये गिरने वाला नहीं है। देखिए हम हम इसको पलटा के दिखा रहे हैं कि बिल्कुल भी अपनी जगह से हिल रहा नहीं है। इस तरह से व्हिप होना चाहिए। तो इसको भी रख देते हैं हम साइड पे। तो अब हम असेंबल करेंगे। हमारी सारी चीज़ें बिल्कुल रेडी है, व्हिप क्रीम भी रेडी है, आम हमने क्यूब्स काट के रखा था और हमने थोड़ा पल्प भी बना के रखा है और ये केक को हमने चूरा करके रखा है। तो आप कैसे असेंबल करते हैं आपको दिखाते हैं। ये हमने एक ग्लास की ट्रे ले ली है। इस तरह से अगर आपके पास बोल हो या कोई ट्रे हो, इस तरह से आपके पास हो तो आप इस तरह से असेंबल कर सकते हैं, या किसी भी चीज़ में आप असेंबल कर सकते हैं अगर आपके पास ये ना हो तो। ये केक को हम इस ट्रे में पहले बिछा देंगे। केक हम लेंगे और केक को इस तरह से ट्रे में बिछा देंगे। एक लेयर बना दे रहे हैं हम इसमें। इस तरह से हमने केक की एक लेयर बना दी है। ये पहली लेयर हो गई हमारी केक की। अब इसके ऊपर हम डालेंगे व्हिप क्रीम। ये मेरी बेटी बना रही है। इस तरह से हमको व्हिप क्रीम डालना है और डालने के बाद इसको अच्छी तरह से स्प्रेड कर देना है।
ये व्हिप क्रीम की लेयरिंग हमारी हो गई है। अब हम डालेंगे इसके ऊपर mango का पल्प। इसको भी इसी तरह से स्प्रेड कर देंगे। ये हाफूज mango पल्प है, इसको हम अच्छी तरह से स्प्रेड कर दे रहे हैं। mango पल्प हमने डाल दिया है। अब mango क्यूब्स हम डालेंगे इसके ऊपर, स्प्रेड कर देंगे थोड़ा थोड़ा इस तरह से। रुक जाओ। इसी तरह से फिर से हम केक की लेयरिंग करेंगे। केक के बाद हम थोड़ा सा और इसमें डालेंगे mango का पल्प और इसको भी हल्के हाथों से स्प्रेड कर देंगे। अब हमने ये पाइपिंग बैग लिए हैं, इसमें हम व्हिप क्रीम भरेंगे। सबसे पहले हम पाइपिंग बैग में नोज़ल लगाएंगे। ये नो, इस नोज़ल को स्टार नोज़ल कहा जाता है। ये नोज़ल हम लगाएंगे पाइपिंग बैग में इस तरह से, अंदर इस तरह से हम डाल दे रहे हैं। देखिए किस तरह से डाल रहे हैं जी। अब इसमें हम भरेंगे व्हिप क्रीम। इसको फोल्ड कर लेते हैं हम पहले, इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। है, पैक कर लिया है। अब इसको कटिंग करेंगे नीचे से नोज़ल की। नोज़ल के नीचे जो जगह है उसको कटिंग करेंगे इस तरह से, और थोड़ा सा प्रेस करेंगे ताकि नोज़ल में जाके वो सेट हो जाए। और इस तरह से देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है ये ये डेकोरेट कर रहे हैं, बहुत ही बेहतरीन नज़र आ रहा है ये डेकोरेशन। इसी तरह से हम पूरी ट्रे में कर लेते हैं। इस तरह से ऊपर डेकोरेट हो गया है पूरा। और अब हम mango के क्यूब्स रख दे रहे हैं इसके ऊपर, तो ये और खूबसूरत लगेगा।
देखिए mango trifle हमारा बिल्कुल तैयार है और बहुत ही बेहतरीन बना है। आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा। कमेंट में लिखिएगा कि आपका mango trifle कैसा बना। मैं हर एक के कमेंट को पढ़ती हूँ और जवाब भी देती हूँ। अगर मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको फ्री में और बहुत आसानी से मिलती रहे। So thank you very much.